ये है iQOO का नया फोन iQoo Z7s। इसको मैंने अमेज़न से परचेस किया 17,499 रुपीस पे करके। इसके कैमरा में OIS है, वो कैसे काम करता है वो तो मैं बाद में बताऊंगा। इंपॉर्टेंट बात है, क्या ये फोन लेने के लायक है? तो सबसे पहले शुरुआत करता हूँ अनबॉक्सिंग से। इसकी बॉक्स में सब कुछ है, चार्जर है, बैक केस है। बाहर से सिर्फ आपको टेम्पर्ड ग्लास को परचेस करना होगा इसके डिस्प्ले की प्रोटेक्शन के लिए। ऐसे भी इसका डिस्प्ले का साइज एवरेज रखा है 6.38 inch full HD plus AMOLED panel के साथ आ रहा है। देखो यार, इसका बेजल तो बहुत ही छोटा रखा है, लेकिन नीचे जो चेन है वो स्लाइटली बड़ा रखा है। इसमें आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा नहीं ले सकते हो क्योंकि इसमें है यू शेप नॉच। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, स्मूथनेस तो फील होगा, इसका ब्राइटनेस भी बहुत ही अच्छा है। इंडोर पर, आउटडोर पर, डायरेक्ट सनलाइट पर आप आराम से यूज कर सकते हो। लेकिन कंटेंट वॉचिंग के बाद आता है तो इसमें बहुत सारा लिमिटेशन मिलता है। इस फोन में आप यूट्यूब पर फुल एचडी से ऊपर वीडियो को नहीं देख पाओगे। एचडीआर कंटेंट की बात तो छोड़ ही दो, जो कलर कॉन्ट्रास्ट डिटेलिंग आ रहा है वो तो बहुत ही अच्छा है। लेकिन दोस्तों इसके डिस्प्ले में जो लिमिटेशन मिल रहा है वो इसकी चिपसेट की वजह से, क्योंकि इसमें है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन की तरफ से 695 चिपसेट, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है, 6 नैनोमीटर पर बना हुआ है। Three lakh ninety seven thousand plus AnTuTu score आता है। उसके हिसाब से ये जो फोन है नॉर्मल यूजर के लिए मस्त होगा। ऐप ओपनिंग बहुत ही फास्ट है, ऐप ओपन ऐप क्लोज में यहाँ पर जीटर वगैरह नहीं दिखाई दे रहा है और ये phone day to life use में हैंग भी नहीं करता है। लेकिन जब बारी आता है गेम प्ले करने का, तो इस फोन में मैंने बीजीएमआई गेम को ट्राई किया था। बीजीएमआई गेम आप 40 एफपीएस में खेल पाओगे, इससे ऊपर एफपीएस नहीं जाता है और इसमें जायरो वगैरह ठीक ठाक मिल जाता है। जब आप स्क्रीन रिकॉर्ड करके गेम प्ले करोगे एफपीएस डाउन हो जाता है और फोन अटक अटक के चलता है। हाँ दोस्तों, थोड़ी देर गेम खेलने के बाद फोन गर्म हो जाता है और सीपीयू थ्रॉटलिंग भी आप यहाँ पर देख लीजिए, इसमें ओके ओके स्कोर आया है। मेरे पास है इसका base variant six G B one twenty eight G B variant, L P D D R four X RAM के साथ आता है और U F S two point two का स्टोरेज टाइप है। उसके हिसाब से इसमें रैम मैनेजमेंट मुझे डिसेंट सा मिला है, लेकिन हैवी एप्लीकेशन को कभी कभार रैम में नहीं रखता है। हाँ मुझे पता है आप जानना चाहते हो इसका कैमरा कैसा है। देखो यार, फोन के पीछे की तरफ है तो डुअल कैमरा सेटअप, प्राइमरी जो सेंसर है 64 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल है। इसमें अल्ट्रा वाइड सेंसर नहीं है, लेकिन इसकी कैमरा में OIS मिलता है। इसकी बैक कैमरा से आप बढ़िया बढ़िया फोटो क्लिक कर पाओगे। आप यहाँ पर कुछ फोटो देख सकते हो, इसमें जो कलर कॉन्ट्रास्ट डिटेलिंग आ रहा है वो बहुत ही अच्छा है। स्पेशली फॉर ये जो फोन है स्काई के कलर को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज करता है, जो देखने में काफी प्यारा सा लगता है। स्किन टोन का कलर को भी बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है, लेकिन इसमें ब्यूटी मोड थोड़ा सा ज्यादा दिखाई देता है। इसमें है 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा, इसमें भी बहुत ही अच्छा फोटो आता है। स्किन टोन का कलर को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है, डिटेलिंग भी मस्त आ रहा है। कुछ फोटो में जूम करके दिखा रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो। पीछे की तरफ जो डायनेमिक रेंज है उसको भी बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज कर लेता है। लेकिन दोस्तों मैंने कुछ फोटो पोर्ट्रेट मोड में खींचा था, आप यहाँ पर देख लीजिए एच डिटेक्शन को ये जो फोन है इतनी अच्छी तरीके से मैनेज नहीं कर पाता है। बैकग्राउंड को तो बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लर कर लेता है और इसमें डिटेलिंग भी मस्त आता है। इसके बैक कैमरा से आप फुल एच डी में 60 एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे हाँ दोस्तों, इसमें भी लिमिटेशन है, इसमें आप 4K में वीडियो को रिकॉर्ड नहीं कर पाओगे। लेकिन दोस्तों आप यहाँ पर देख लीजिए बैक कैमरा में वॉइस होने के बावजूद भी इसमें स्टेबलाइजेशन इतना अच्छा नहीं आ रहा है, क्योंकि इसमें नाम का सिर्फ वॉइस मिल रहा है। सेल्फी कैमरा से आप बहुत ही अच्छा वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे, इसमें भी स्टेबलाइजेशन नहीं मिलता है। लेकिन दोस्तों जो कलर कॉन्ट्रास्ट आता है वो बहुत ही अच्छा है। इसका सारा रॉ फोटो सैंपल मैंने गूगल ड्राइव पर अपलोड कर दिया, लिंक डिस्क्रिप्शन पर है, आप जाकर सारे फोटो को और भी डिटेल में जूम वगैरह करके देख सकते हो। उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हो इसका कैमरा आपके लिए कैसा होगा। ऐसे भी दोस्तों इसका डिजाइन जो है मिलता जुलता है iQoo Z7 की तरह, डिजाइन में कुछ भी चेंजेस नहीं किया है। इसका जो फ्रेम है पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है। हाँ दोस्त, फोन पतला है, हल्का है, हाथों में कंफर्टेबल फील देता है। इसके पीछे की तरफ भी पॉलीकार्बोनेट बैक है जिसमें मैट फिनिशिंग मिलता है, क्रैशेस या फिंगरप्रिंट का निशान नहीं आता है और कैमरा का बाम भी इतना ज्यादा बाहर नहीं हुआ है। इसका बिल्ड क्वालिटी सॉलिड रखा है, फोन पीछे से दबता नहीं है। और सचमुच दोस्तों ये जो फोन है देखने में काफी प्यारा सा लगता है। इसमें फ्लैट डिस्प्ले है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है जो हर बार एक्यूरेट और फास्ट काम करता है। हाल फिलहाल में ये फोन एंड्रॉइड 13 पर रन हो रहा है और इसमें फनटच ओएस 13 है। फनटच ओएस 13 की ऑप्टिमाइजेशन के बारे में बात किया है तो हाँ दोस्तों, इसमें आपको हॉट्स ऐप और हॉट्स गेम्स का फीचर्स मिलेगा, प्री इंस्टॉल ऐप भी मिलेगा जिसको आपको मैनुअली अनइंस्टॉल करना होगा। थोड़ी बहुत बग्स भी मिलता है, लेकिन इसमें बहुत ही अच्छा अच्छा फीचर्स मिलता है, जैसे आप ऐप को लॉक कर सकते हो, वन हैंड मोड का फीचर्स मिलता है और इसमें एमोलेड डिस्प्ले होने की वजह से ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर्स है। ऐसे बहुत सारा शॉर्टकट है। अगर आप इस फोन को प्रो यूजर की तरह यूज करना चाहते हो, इसकी हिडन फीचर्स के ऊपर मैंने एक वीडियो अपलोड किया मेरे सेकंड चैनल के ऊपर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन पर है, एंड स्क्रीन पर भी मिल जाएगा। ऐसे भी जो फोन है मल्टीपल 5G bands के साथ आ रहा है, इसमें 4G plus का सपोर्ट भी है। इसमें आप SD card को यूज भी कर सकते हो। इस फोन में आप आराम से iQOO का कॉन्टैक्ट्स और iQOO का डायलर को यूज कर सकते हो। iQOO का डायलर को यूज करके अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग को ऑन करते हो तो कॉल रिकॉर्डिंग अनाउंसमेंट नहीं सुनाई देगा। इसमें डुअल माइक मिलता है, नॉइस को बहुत ही अच्छी तरीके से कैंसिलिंग कर लेता है। 3.5 mm ऑडियो जैक है, सारे लेवल विद इन लिमिट मिलता है। हैप्टिक फीडबैक मुझे डिसेंट लगा है। फोन में है सिंगल स्पीकर। हाँ दोस्तों, लाउडनेस तो बराबर मिल जाता है। फुल वॉल्यूम में फोन हल्का सा वाइब्रेट करता है। इसमें 4500 mAh की बैटरी है। इनबॉक्स आता है 44 वाट की एडेप्टर के साथ। 40 मिनट के आसपास में टाइम लेता है फुल चार्ज होने के लिए और चार्जिंग के टाइम में फोन इतना ज्यादा हीट नहीं होता है। इसका बैटरी बैकअप कैसा है, मैं 7 दिन तक यूज करने के बाद इसके बैटरी बैकअप के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। चलिए दोस्तों, अब सीधी सी बात करते हैं, क्या इसको लेना चाहिए कि नहीं। देखो भाई, फोन की डिजाइन और स्पेसिफिकेशन की तरफ देखा जाए, ये जो फोन है मिलता जुलता है Vivo T2 की तरह। ऐसे भी अगर आपका बजट है 20,000 रुपीज, आप बेस्ट फोन लेना चाहते हो तो आपके लिए दो ऑप्शन है। एक जो है लावा अग्नि 2 और दूसरा जो फोन है iQOO Z7, जो इससे भी बेटर फोन है। अगर आप iQOO branding के साथ जाना चाहते हो तो आप iQOO Z7 को परचेस कर लीजिए, इससे कई गुना बेहतरीन फोन है। उस फोन में आप PUBG mobile जैसा गेम 60 FPS में खेल पाओगे। बैक कैमरा में जो OS है वो बहुत ही बढ़िया काम करता है। 4K में वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। ये छोड़कर आप यूट्यूब पर 4K में HDR content भी देख सकते हो। सेम प्राइस में दोनों फोन आ रहा है, दोनों फोन भी देखने में सेम है, इसलिए तो बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज है। मुझे पूरी उम्मीद है आपका डाउट मैंने क्लियर कर दिया। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, मेरा समझाने का तरीका अगर आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजिए। ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अगर आपने अभी तक iQOO Z7s का टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियो नहीं देखा तो आप यहाँ पर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हो।